अब हम जो हैं वो यहाँपर correct mean calculate गर न सीखेंगे यानिकी सही माद्दे रिकालना incorrect mean से तो हमारे पास सभी कवाल क्या होता है misunderstanding हो जाती है data को देखने में जिसके वज़े से mean जो है वो क्या हो जाता है incorrect calculate हो जाता है उसमें भी एक कोशन जो है वो देखने को मिल जाता है तो यहाँपर मेरे पास book है उस book में कोशन दिया हुआ है वो कोशन मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ यहाँपर क्या कोशन है तो यहाँपर दिया हुआ है तो यहाँपर दिया हुआ है यहाँपर हमारे पास mean जो की incorrect है तो मैंसे लिख देता हूँ यह वो incorrect sigma x bar यानि incorrect mean दिया हुआ है incorrect mean जो है वो 40 है और number जो हमारे पास 100 student जो है वो दिये हुए है लेकर लोली पॉस फांट रेया डिस्कवर्ड डैट अ स्कोर ओ 53 वो मिस्वीड यहाँपर यहाँपर जिसके वज़े से हमारे मीन जो है वो क्या हो गया गलत हो गया तो इसके लिए हमें जो है वो सबसे पहरे क्या calculate करना होगा तो हमारे पास incorrect mean जो है वो दिया हुआ है तो आप सबसे पहरे इनकरेक्ट सिग्मा एक्स बार जो है वो calculate कर लें इनकरेक्ट सिग्मा एक्स तो इनकरेक्ट सिग्मा एक्स calculate करने के लिए हमारे पास बड़ा होता है है x-bar into n यानि कि जो mean दिया हुआ incorrect mean तो मैं या पर incorrect in लिख दे रहो ओं शॉट फोम में incorrect mean into number of terms तो incorrect mean हमारे पास 40 और number of terms जो है 100 है तो हमारे पास इनकरेक्ट सिग्मा एक्स जो है वो आ जाता है 4000 अब उनकरेक्ट में जो है वो incorrect sigma x में से minus कर देनी होगी अपनी wrong value जो हमारे पास wrong हमने यहां पर रख ली है और इसमें add कर देना हमको right value जो हमारी क्या है जो हमारी right value 63 है इसको हम आपर calculate करते हैं तो हमारे पास 3970 जो होकर आजाता है और यह हमारी जो है विकुल सही value आती है तो correct sigma x दिया हुआ है और इस correct sigma x से correct mean जो हम हम निकाल लेते हैं तो correct mean जो हमारे पास formula होगा correct sigma x क्योंकि formula क्या होता है sigma x upon me n तो correct sigma x upon me n नहीं हम formula खेंगे तो 3970 upon me n हमारे पास कितना दिया हुआ है 100 इसको इससे divide करेंगे तो 39.70 जो है वो आ जाएगा यानि कि यह हमारा correct mean है और गलती कहाँ पर हुई थी हम उसे यहाँ पर हमने 83 को रख दिया था जिसके वज़ेसे हमारा जो हमने 43 को रख दिया था जिसके वज़ेसे हमारा चेंज कर से value को देखा तो हमारा correct mean जो है अब हम अपने आगे टॉपिक में जो है वो बढ़ते हैं शेक्टर में और क्या बाकी रहे गया है